फिल्म मेकर विकास बहल की फिल्म ganapath को डायस्टोपियन एक्शन फिल्म कहा जा रहा है। डायस्टोपियन फिल्म का मतलब एक ऐसी मूवी से है जो भविष्य की एक ऐसी काल्पनिक दुनिया पर आधारित होती है जहां आदर्श समाज नहीं है, संसाधन खत्म हो चुके हैं, अपराध, भ्रष्टाचार, अमीरी गरीबी और असमानता की गहरी खाई है। चिल्लर पार्टी, क्वीन, सुपर थर्टी और गुड बाय जैसी फिल्मों के निर्देशक विकास बहल ने ganapath के रूप में एक डायस्टोपियन फिल्म देने की कोशिश तो की है, लेकिन कमजोर कहानी के कारण वह अपने इस प्रयोग में असफल साबित होते हैं। hindi सिनेमा में भविष्य पर आधारित डायस्टोपियन फिल्म बनाने के प्रयोग के लिए लेखक निर्देशक विकास बहल की पहल सार्थक हो सकती थी अगर वे कहानी को दमदार तरीके से बुनते। गरीबी अमीरी का इमोशन हमेशा से यूनिवर्सल रहा है, मगर विकास की कहानी दर्शक के साथ अपना कनेक्ट नहीं बना पाती है। अमिताभ बच्चन, टाइगर श्रॉफ और कृति सेनन जैसे स्टार कलाकार का फायदा उठाने में विकास नाकाम रहे हैं। भविष्य की पृष्ठभूमि पर बुने गए किरदार बिखरे बिखरे नजर आते हैं, क्योंकि कहानी के मुख्य किरदार भारतीय हैं, मगर अमीर गरीबों की बस्ती में चाइनीज और विदेशी भी रहते हैं। फिल्म के एक्शन पर विकास ने खूब मेहनत की है। गरीबों का लुक और बेबसी केजीएफ की याद दिलाता है, मगर कई जगहों पर वीएफएक्स की कमजोरी साफ झलकती है। मुख्य किरदारों के लुक भी बहुत कंफ्यूज करते हैं। एक बॉक्सिंग मैच को जीतकर ganapath का गरीबों को बर्बादी से बचाने का तर्क हजम नहीं होता। बैकग्राउंड स्कोर में टाइगर श्रॉफ की एंट्री पर बप्पा का म्यूजिक बचकाना लगता है, जबकि फिल्म के गाने और बेहतर हो सकते थे। इसमें कोई दो राय नहीं कि टाइगर श्रॉफ बॉलीवुड के बेहतरीन एक्शन हीरोज में से एक हैं। पर्दे पर एक्शन करते हुए उनका लचीलापन देखते ही बनता है। वे डांस में भी अव्वल नजर आते हैं। फिल्म में उन्होंने अपने ग्रे शेड को भी खूबसूरती से निभाया है, जबकि कृति सेनन भी अपने एक्शन अवतार में दिल जीतती हैं। फाइटर एल के रूप में उनका लुक दमदार है। तकरीबन एक दशक पहले हीरोपंती और फिर हीरोपंती टू में नजर आने वाले टाइगर और कृति की केमिस्ट्री यहां भी स्ट्रांग नजर आती है। अमिताभ कैमियो में भी अपने लुक और अंदाज से प्रभाव जमाते हैं। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।